बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल करियर तक पे। मैं हूं आयुष और आज हम बात करेंगे zoology honours paper one question number दो सौ बासठ से लेकर क्वेश्चन नंबर तीन सौ तक। इस तरह हमारा zoology paper one model question bank जो कि बी आर बी यू के वेबसाइट पे प्रोवाइड किया गया था पूरी तरह कंप्लीट हो जाएगा। तो बिना टाइम गंवाए दो सौ बासठ नंबर क्वेश्चन का सोल्यूशन ढूंढते हैं। दो सौ बासठ नंबर क्वेश्चन है the body of Balanoglossus is divided into, तो इसका जो आंसर होगा करेक्ट वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तीन पार्ट में डिवाइड होता है बेलेनोग्लोसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है दो सौ तिरसठ number, which is true of Balanoglossus. तो दो सौ तिरसठ नंबर क्वेश्चन हम यहाँ पे स्किप कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दो सौ चौंसठ, दो सौ चौंसठ नंबर क्वेश्चन है विच इज ट्रू, इनमें से कौन सा सही है। इन बेलेनोग्लोसिस, बेलेनोग्लोसिस में इनसे, इनमें से कौन सा सही है। तो बेलेनोग्लोसिस में जो सबसे बड़ी सही बात है वो जो है कि वहाँ पे नोटोकॉर्ड नहीं पाया जाता है। In Balanoglossus there is no called notochord which is arises as a dorsal outgrowth from the root of buccal cavity known as buccal diverticulum. यानी कि बेलेनोग्लोसिस में जो है वो कॉर्ड नहीं पाया जाता है, वो एक मसल्स पार्ट ही होता है जिसे कि हम बकल वर्टिकुलम कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा दो सौ चौंसठ का। नेक्स्ट है दो सौ पैंसठ number, in Balanoglossus we observed. दो सौ पैंसठ का जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। बेलेनोग्लोसिस में option number D none of these होगा और इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो यहाँ पे होगा कॉलर कॉर्ड। यहाँ पे कॉलर कॉर्ड, बेलेनोग्लोसिस में कॉलर कॉर्ड पाया जाता है, डोर्सल नर्व कॉर्ड नहीं पाया जाता है और ना ही वेंट्रल नर्व कॉर्ड पाया जाता है, इसलिए दो सौ पैंसठ का ऑप्शन नंबर डी आंसर होगा। और जो कॉर्ड पाया जाता है उसका नाम है कॉलर कॉर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है दो सौ छियासठ number, the larva of Balanoglossus is known as. Balanoglossus का जो लार्वा होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे जो कहते हैं टोर्नारिया लार्वा, यानी कि option number C Tornaria larva. Next है दो सौ सड़सठ number question, in Balanoglossus there is there are. तो दो सौ सड़सठ का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, five pair of dorso laterally placed gill slits. Next दो सौ अड़सठ नंबर क्वेश्चन है बेलेनोग्लोसिस इज, तो अड़सठ नंबर का दो सौ अड़सठ का जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी। और दो सौ उनसठ नंबर जो क्वेश्चन है उनहत्तर नंबर वो है Balanoglossus is vertebrate, non chordate, half chordate and half non chordate and none of these. तो दो सौ उनसठ का जो आंसर होगा होगा नॉन कॉर्डेट। दो सौ सत्तर नंबर क्वेश्चन है the terrestrial species of Echinodermata is. तो दो सौ सत्तर का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा।
नेक्स्ट दो सौ बहत्तर नंबर, तो दो सौ, दो सौ सत्तर नंबर का ऑप्शन नंबर डी। एंड दो सौ इकहत्तर नंबर है the echinoderm are related to chordates by their similarly in the development of, तो दो सौ इकहत्तर का जो आंसर होगा होगा सिलोम। सिलोम के सिमिलरली होने पे वो रिलेटेड है किसी कॉर्डेट से इकाइनोडर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन है दो सौ बहत्तर number, which one of the following phylum is exclusively marine, तो दो सौ बहत्तर का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, option number D all. Next है characteristic feature of echinoderm is, तो दो सौ तिहत्तर का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर अगेन डी हो जाएगा, क्योंकि उसमें ट्रू सिलोम पाया जाता है, ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है, फर्टिलाइजेशन जो है वो भी एक्सटर्नल होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा दो सौ तिहत्तर का। नेक्स्ट दो सौ चौहत्तर है scientist believe that echinoderm evolved from, तो दो सौ चौहत्तर का जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, bilateral symmetrical ancestors. In sea star madreporite is the opening for, तो दो सौ पचहत्तर का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट है in starfish ampulla contract and force fluid into, तो दो सौ छिहत्तर का जो आंसर है ऑप्शन नंबर बी होगा podia. The endoskeleton in echinoderm is made up of calcareous plates, दो सौ सतहत्तर का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। Which class of echinoderm lack arms, echinoderm के कौन से क्लास वो हैं जिनके पास आर्म नहीं होते हैं, तो दो सौ अठहत्तर जो है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इकाइनोडर्मिया। नेक्स्ट है दो सौ उनहत्तर number question, which class of Echinodermata is most primitive, तो दो सौ उनसठ का जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए होगा। दो सौ अस्सी, दो सौ अस्सी का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा gas exchange. Muscular cloaca of Holothuroidea of echinoderm is used for gas exchange. Next है head foot and visceral mass combination is characteristics of, तो दो सौ इक्यासी का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा अगेन इकाइनोडर्म का। दो सौ बिरासी का जो है ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा भिलाईगर। दो सौ तिरासी है ophrydium is a test to purity water in, तो दो सौ तिरासी का जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा पीलिया, पाइला, पा, पाइला। नेक्स्ट है दो सौ चौरासी number the respiratory organ in fresh mussels are, तो दो सौ चौरासी का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा।
The largest invertebrates is, largest invertebrates कौन से हैं? तो वो जो है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दो सौ पचासी का। नेक्स्ट है सीप वार्म इज, तो दो सौ छियासी का जो आंसर होगा वो सी नंबर हो जाएगा Mollusca. Connecting link between Annelida and Mollusca is, दो सौ सतासी नंबर क्वेश्चन का है ऑप्शन नंबर डी मोनोप्लाइसोफोरा, जिन्हें नियोपाइलिना भी कहते हैं, नियोपाइलिना, मोनोप्लेसोफोरा को ही नियोपाइलिना कहते हैं। नेक्स्ट है दो सौ अठासी number question, in which one of the following notochord is called stomatochord. तो दो सौ अट्ठासी का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, हेमिकॉर्डेटा। नेक्स्ट है which one of, which one statement is correct. तो दो सौ नवासी का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। दो सौ नब्बे का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, Balanoglossus is also known as tongue worm, tongue worm से भी जानते हैं बेलेनोग्लोसिस को। नेक्स्ट है दो सौ इक्यानवे नंबर क्वेश्चन, दो सौ इक्यानवे नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। मेंबर ऑफ हेमिकोडाटा आर, तो दो सौ बानवे का जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा, एक्सक्लूसिवली मेराइन होता है। In which of the following set and all examples represent Hemichordata, तो ब्लैनोग्लोसिस, साइक्लोग्लोसिस और एक कॉर्न वॉर्म, यानी कि option number D. Which of the following statement is not correct about Hemichordata, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट है जो हेमिकोडाटा के बारे में सही नहीं है? दो सौ चौरानवे का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट है पंचानवे नंबर, दो सौ पंचानवे नंबर है body of Balanoglossus is divided into, Balanoglossus का जो बॉडी होता है वो कितने भागों में डिवाइड होता है? तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा, थ्री पार्ट्स में होता है। नेक्स्ट दो सौ छियानवे नंबर है हेमिकॉर्डेट्स आर, तो दो सौ छियानवे का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। Which larva goes under retrogressive metamorphosis, दो सौ संतानवे का जो आंसर है ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट दो सौ अंठानवे है oral hood is found mainly in, दो सौ अंठानवे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट दो सौ निन्यानवे नंबर क्वेश्चन है person who added Hemichordata in protochord, जो कि वो कौन है थे जो हेमिकॉर्डेटा का प्रोटोकॉर्ड्स में ऐड किए हुए थे? तो दो सौ निन्यानवे का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, नॉन ऑफ these. और करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा Balfour, B E L F O U R, Balfour correct answer हो जाएगा।
नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है connecting link between echinoderm and Chordata is, तो इसका जो आंसर हो जाएगा करेक्ट होगा ब्लैनोग्लोसिस। इस तरह हमारा paper-1 पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है। paper-1 का सभी क्वेश्चन हम कंप्लीट कर चुके हैं। बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे हैं कि जो क्वेश्चन जो है मिस्टेक हो गया था उन्हें फिर से एक नया वीडियो बनाए, तो उस पर हम प्रयास करेंगे, ट्राई करेंगे नया वीडियो बनाने का। लेकिन अगर जहाँ तक हो सके आप कमेंट देख लीजिएगा, मैंने बहुत सारे क्वेश्चन को पिन आउट कर दिया था, तो अगर आप थोड़ा सा मेरी मदद कर दीजिएगा तो शायद मुझे वो वीडियो बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर ज़रूरत पड़ेगी तो मैं वीडियो बना दूँगा।